Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. आप सभी का मेरे चैनल पे स्वागत है। तो बहुत दिनों से मैं recipe video नहीं डाल रही थी, तो आप लोग शायद मुझे मिस कर रहे होंगे। तो आज मैं खिचड़ी बना रही हूँ। मैं बीमार वाली खिचड़ी नहीं बना रही हूँ, अच्छा वाला खिचड़ी बना रही हूँ। जो बीमार में जो खिचड़ी खाते हैं वो मुझे भी पसंद नहीं है। मैं आज ऐसी खिचड़ी बना रही हूँ जो खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी रहती है और आप कभी भी बनाकर खा सकते हैं। जब आपको कुछ समझ नहीं आए तब भी बनाकर खा सकते हैं। और हम लोग हैं बिहारी, तो बिहारी में बिहार में अधिकतर हर शनिवार को खिचड़ी खाया जाता है। मेरे सास ससुर भी आए हुए थे तो मैं हर शनिवार को खिचड़ी बनाती थी। और बहुत दिनों के बाद आज छः मंथ लगता हो गया होगा, सिक्स मंथ के बाद आज मैं खिचड़ी बना रही हूँ, क्योंकि मुझे गोभी मटर वाली खिचड़ी अच्छी लगती है और सादा खिचड़ी मुझे बीमार वाली अच्छी नहीं लगती है, तो मैं वो वैसा खिचड़ी नहीं बनाती हूँ। तो अभी गोभी मटर का सीजन आ गया है, तो मैं सोची चलो आज मैं बना रही थी, आज सैटरडे था, तो मैं सोची आप लोगों के साथ भी शेयर कर देती हूँ। मैं दूसरे तरीके से खिचड़ी बनाती हूँ, बहुत ज़्यादा टेस्टी बनता है, बहुत यम्मी बनता है, तो मैं सोची आप लोगों के साथ भी शेयर कर लेती हूँ। तो मेरे बिहार में हर सैटरडे को खिचड़ी इसलिए खाया जाता है, ऐसा बोला जाता है कि सैटरडे को खाने से जो ग्रह रहता है वो खत्म हो जाती है, इसलिए हर सैटरडे को खिचड़ी और भूंजा खाया जाता है। वहाँ हर सैटरडे को खाना ही खाना है, एकदम कंपलसरी है। लेकिन हम लोग उतना नहीं खाते, हम लोग को उतना याद भी नहीं रहता है, जो रहता है वो बना के खा लेते हैं। तो आज मैं बहुत दिन बाद बना रही थी खिचड़ी। चलिए मैं बताती हूँ उसमें क्या क्या लगेगी। तो मैं इनको ड्यूटी लगाई थी सब्जी काटने के लिए, सब्जी काटने के लिए नहीं लगाई थी, प्याज काटने के लिए लगाई थी। तो यहाँ पास मैं गोभी ली हूँ, आलू ली हूँ। ये मेरा नया वाला आलू है जिससे टेस्ट बहुत अच्छा आएगा। और यहाँ पास दो से तीन प्याज है, छोटे छोटे प्याज थे इसलिए मैं दो से तीन ली हूँ। और यहाँ पास मेरी हरी मिर्च है और यहाँ पास मैं एक टमाटर काट रही हूँ और ये मेरा धनिया पत्ती है। मटर इसमें स्किप किया गया है क्योंकि मटर मेरे पास नहीं था। जब मटर आएगा तो मैं आपको मटर का भी बनाकर दिखाऊंगी। तो आपके पास मटर है तो मटर को भी डाल दीजिएगा। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। तो मैं यहाँ पास एक पतीले में सबसे पहले पानी गर्म होने के लिए रख दी हूँ, बहुत धीमे स्लो पे गर्म होने के लिए रखी हूँ। तो इधर मेरी कढ़ाई गर्म हो रही है, मैं चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं।
तो मैं अब अपनी सारी सब्जियों को भूनूँगी। तो सबसे पहले मैं इसमें हरी मिर्च डाल दी हूँ, फ़ौरन नहीं डाली हूँ, फ़ौरन मैं बाद में तड़का लगाऊँगी तो उस टाइम डालूँगी। तो हरी मिर्च मेरी चटक गई थी तो मैं इसमें पहले गोभी डाल दूँगी और गोभी को थोड़ा सा ब्राउन होने तक भूनूँगी, तब उसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आएगा।
तो गोभी को आप अच्छे से भूंजिएगा, तभी उसका टेस्ट अच्छा आता है और बहुत अच्छी खिचड़ी बनेगी। आप एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा।
तो मैं पानी गर्म हो रहा था तो इसके ऊपर मैं थाली रखी थी तो उसी के ऊपर पापड़ रख दी हूँ, जिससे ये थोड़ा सा गर्म हो जाएगा और ये अच्छे से क्रिस्पी तलाएगी। तो ये मैं पानी गर्म हो रहा है मेरा, इसमें मैं डालने वाली हूँ, एक मिनट हिल गया। तो ये मैं आलू छोटे छोटे मेरे आलू हैं जिसको मैं अच्छे से धो ली हूँ, तो मैं इसी पानी में डाल दूंगी, जिसको मैं आलू का चोखा बनाऊंगी खिचड़ी के साथ। तो मैं इसको इसी में डाल देती हूँ, फिर से इसको मैं ढक देती हूँ।
तो मैं हमेशा आलू उसी में डाल देती हूँ। आप चाहे तो कुकर में भी बॉईल कर सकते हैं, लेकिन उसमें भी डालने से सीज जाती है। तो यहाँ पर मेरी गोभी भुंजा गई थी तो मैं उसमें अपना आलू डालकर भूंज रही हूँ। और मैं आपको छोटे छोटे टिप्स भी साथ में बताते रहती हूँ जिससे आपको अच्छे से समझ आए। तो मैं तो बहुत मेहनत करती हूँ और आपसे भी रिक्वेस्ट करती हूँ कि प्लीज़ मेरे मेहनत को एक लाइक और सपोर्ट ज़रूर करिएगा और मेरे वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा, क्योंकि मैं हेल्पफुल वीडियो बनाती हूँ जिससे आपको बहुत ज़्यादा हेल्प मिलती है। और ये हमारे डेली का recipe है जो हम बनाते हैं, तो वही मैं आपके साथ शेयर करती हूँ। तो यहाँ पर मेरी गोभी और आलू भूंजा आ गया था। आलू को भी मैंने अच्छा भूंजा है थोड़ा सा लाल होने तक। फिर उसके बाद मैं प्याज भूंजूंगी और ऐसे ही मेरे सारे मसाले, मेरे सारे सब्जियाँ भूंजा गए हैं। और अगर आपके पास मटर है तो मटर को भी आप इसी टाइम डाल दीजिए।
तो मैं यहाँ पर चावल ले ली हूँ, मैं इससे एक कटोरी ली हूँ। मैं रोज़ बनाती हूँ इससे दो कटोरी, लेकिन खिचड़ी में एक कटोरी ले रही हूँ क्योंकि एक कटोरी दो कटोरी के बराबर हो जाएगा। तो आप घर में जितना भी चावल बनाते हैं उसका आधा ही चावल ले। तो मैंने इससे एक कटोरी चावल ली हूँ और मैं आधा कटोरी दाल ले रही हूँ। ये मेरा मूंग मसूर की दाल है, जिसमें देखिए, ये देखिए, ये मसूर है और जो पीला पीला दिख रहा है वो मूंग है। तो इसमें मैं आधा कटोरी मूंग मसूर की दाल ले रही हूँ और इसको अब मैं अच्छे से धो लूँगी।
तो यहाँ पास मेरा एक छोटा टमाटर है जिसको मैंने बारीक काट लिया है और मेरी सब्जियाँ अच्छे से भूंज गई है। तो मैं इसमें अब टमाटर डाल के एक दो चल छोलनी चला लूँगी। तो अब इसमें मैं डालूँगी अपने मसाले। तो मसाले में मैं डालने वाली हूँ हल्दी पाउडर आधा चम्मच और आधी छोटी चम्मच मैं गोलकी जीरा का पाउडर डालूँगी और आधी छोटी चम्मच मैं मिर्च का पाउडर डालूँगी। क्योंकि मैंने हरी मिर्च भी डाला है तो मिर्च का पाउडर मैं थोड़ा सा डाल रही हूँ और मैं उतना तीखा खाना नहीं बनाती हूँ, क्योंकि तीखा खाना एक दो दिन ही खाना चाहिए। रोज़ रोज़ तीखा खाने से सेहत के लिए अच्छा नहीं होता है तो मैं उतना तीखा नहीं बनाती हूँ। तो ये सबको मैं अच्छे से मिक्स कर ली हूँ और गरम मसाला मैं लास्ट में डालूँगी। तो जो चावल मैं धोकर रखी थी, चावल और दाल दोनों को मैंने मिक्स करके धो लिया था, उसको भी अब इसमें मैं अच्छे से भूंज लूँगी। गैस का फ्लेम थोड़ा तेज़ कर लूँगी, जो चावल का पानी रहेगा वो भी अच्छे से सूख जाएगी और इसको थोड़ा सा अच्छे से भूंज लेंगे पाँच मिनट, जिससे इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। तो मैं हमेशा इसी प्रकार खिचड़ी बनाती हूँ, मेरे हस्बैंड को बहुत ही पसंद है इस प्रकार की खिचड़ी। तो आप एक बार ज़रूर ट्राई करना, बहुत ही अच्छी लगेगी। तो यहाँ पर मैं चावल भुंजा गए हैं और उधर जो मैं पानी गर्म करने के लिए डाली थी वो मेरी पानी अच्छे से गर्म हो गई है। मैंने उसको लो पे इसीलिए रखा था क्योंकि इधर थोड़ा सा टाइम लगता है। तो ये देखिए मेरी पानी गर्म हो गई है और इसी में मैं अपने ये चावल डाल दूँगी और इसको अब मैं पकाऊँगी इस पे पतीले में। तो इसको अब मैं थोड़ी थोड़ी देर में इसको मैं देखते रहूँगी और पकाते रहूँगी जब तक कि चावल अच्छे से पक ना जाए। और इसका फ्लेम भी मैं लो रखूँगी। तो उधर मेरा खिचड़ी पक रही है तो मैं इधर थोड़ा सा पापड़ तल लेती हूँ। मैंने वही कढ़ाई को अच्छे से धो लिया है और उसमें पापड़ बना रही हूँ, जो मैं पापड़ गर्म होने के लिए रखी थी। तो यहाँ पर मेरा आलू चिप्स है। ये जितने भी आलू चिप्स पापड़ बड़ी हैं, ये हमारे घर के ही हैं, हम घर में खुद बनाते हैं पापड़। तो घर के बहुत अच्छे भी होते हैं। तो ये देखिए आलू चिप्स को भी मैं अच्छे से तल लूँगी और खिचड़ी के साथ पापड़, बड़ी, अचार ये सब बहुत अच्छा लगता है, दही भी बहुत अच्छा लगता है। तो बहुत टेस्टी खाना है और बहुत हेल्दी खाना है। आप इसमें और भी सब्जियाँ मिक्स कर सकती हैं, जैसे गाजर, शिमला मिर्च। तो इस तरह बनाकर आप अपने बच्चों को खिला सकते हैं, जिससे उनको बहुत ही प्रोटीन मिलेगा। तो ये जो पापड़ मैं तल रही हूँ, ये अरारोट का पापड़ है। तो ये बनाना बहुत ही इजी है। ये जब मेरी सासू माँ आई थी तो बना कर गई थी। तो गर्मी आएगी तो मैं आपके साथ ज़रूर शेयर करूँगी, गर्मी में आपको मैं बना कर दिखाऊँगी ये वाला पापड़। और ये जो बड़ी है, ये चावल की बड़ी है, चावल की बड़ी बनी है। तो हम गर्मी में बनाते हैं पापड़ और एक साल उसको स्टोर करते हैं और हर गर्मी में ही बनाते हैं। तो ये देखिए मेरा पापड़ बड़ी सब तल आ गया है और बहुत गर्म थी तो हाथ से टूट नहीं रही थी, तो बहुत ही अच्छे से क्रिस्पी बनती है और खाने में भी बहुत टेस्टी लगती है। तो मैं इधर बीच बीच में खिचड़ी को भी देख रही हूँ। ये देखिए खिचड़ी चावल सारे फैल गए हैं, लेकिन थोड़ा सा भी ये और होगा और ये धुआँ के कारण थोड़ा सा अच्छे से दिख नहीं रहा है, लेकिन बहुत ही यम्मी खिचड़ी बना था। तो मैं इसमें डाल रही हूँ धनिया की पत्ती और इसको बीच बीच में मैं देखती रहूँगी ताकि ये अंदर चिपके नहीं। तो मैं अब इसमें डाल दूँगी नमक। नमक डालना मैं भूल गई थी, इसीलिए मैं लास्ट में नमक डाल रही हूँ। आप पहले ही नमक डाल लीजिएगा।
तो मेरा आलू सीज गया था तो मैं अपने सारे आलू को निकाल लूँगी और इसको अच्छे से निकाल लूँगी आलू को। तो आप चाहें तो चाकू भोंक कर भी आलू निकाल सकते हैं, बहुत अच्छे से निकल जाता है। तो ये निकाल रहे थे आलू तो आलू आप गिन कर भी डाल दीजिए और बाद में फिर आप गिन कर निकाल लीजिए क्योंकि एक आलू इधर उधर छुप जाते हैं। तो इसमें आसानी से आलू सीज जाती है, इसीलिए मैं इसी में अच्छे से धोकर डाल देती हूँ आलू को। तो ये देखिए मेरा खिचड़ी बन के रेडी है। तो मैं इसके पानी को थोड़ा सा सुखा लूँगी गैस का फ्लेम तेज करके और लास्ट में मैं इसमें डाल दूँगी अपना गरम मसाला। ये देखिए मैं गरम मसाला आधी छोटी चम्मच डाल रही हूँ। और बस मेरी खिचड़ी बनकर रेडी है। अब इसमें मैं लगाऊँगी छौंका, जो खिचड़ी खिचड़ी का लास्ट स्टेज है। तो ये देखिए बहुत यमी खिचड़ी बना है। तो मैं इस छौंका लगा रही हूँ बटर का। आप चाहे तो सरसों तेल का भी लगा सकते हैं, घी का घी का भी लगा सकते हैं। तो मेरे पास बटर था तो इसलिए मैं बटर का लगा रही हूँ। तो मैं इसमें डाल दूँगी थोड़ा सा जीरा और थोड़ी सी हींग बस, और इसको मैं छौंका लगा दूँगी। मिर्च नहीं डाल रही हूँ क्योंकि मिर्च बहुत हो जाएगा। पहले मैंने हरी मिर्च डाला है, फिर लाल मिर्च पाउडर डाली हूँ, इसलिए सूखा मिर्च नहीं डाल रही हूँ। तो ये देखिए मैं इसको डाल के तुरंत ढक्कन लगा दूँगी। तो मेरा खिचड़ी बन के रेडी हो गया है। तो मैं अब बना रही हूँ चोखा। तो चोखा के लिए मैंने कढ़ाई गरम कर ली है, उसमें डाली हूँ मैं थोड़ा सा जीरा, दो लाल मिर्च। लाल मिर्च को मैं निकाल लूँगी और फिर मैं प्याज को डाल दूँगी। थोड़ा सा प्याज को मैं हल्का सा भूंजूँगी, ज़्यादा नहीं भूंजूँगी। और जो मेरे आलू थे वो आलू को मैं छील ली हूँ। तो ये देखिए मेरा प्याज भुंजा गया है। तो मैं इसमें अपने सारे आलू डाल दूँगी और इसको भी अच्छे से भूंज लेंगे। बहुत ही यम्मी लगता है खिचड़ी चोखा। और चोखा तो हमारे यहाँ दाल भात चोखा भी खाया जाता है, तो ऐसे भी खा सकते हैं आप। तो मेरे पास मैश करने वाला नहीं था तो मैं गिलास से ही मैश कर लेती हूँ। तो जो मैं लाल मिर्ची तल कर निकाली थी उसको नमक के साथ अच्छे से मिक्स कर लूँगी, उसका बारीक पाउडर बन जाती है नमक के साथ मिक्स करने से। और इसको नमक अपने टेस्ट के अनुसार डालें, जितना आप चोखा में डालने वाले हैं उतना ही नमक ले और उसके साथ मिर्ची को मैश कर ले। और मिर्ची अगर आप ज़्यादा तीखा खाते हैं तो ज़्यादा डाल लीजिएगा। मैं बार बार वीडियो में बोल देती हूँ कि अगर आप ज़्यादा खाते हैं तो ज़्यादा डालिएगा, कम खाते हैं तो कम डालिएगा। तो वो मिर्ची को मैं अब इसमें मिला दूँगी। आप चाहें तो इसमें हरी मिर्च भी डाल सकते हैं। तो मैं लाल मिर्च डाली हूँ और जो धनिया पत्ती थी मैंने वो धनिया पत्ती भी डाली हूँ। और ये सबको अब अच्छे से मिक्स कर लूँगी, थोड़ा सा इसको भूंज लूँगी तो इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आ जाएगा।
तो ये देखिए भुंजा गया है तो बहुत अच्छा लग रहा है और कढ़ाई भी छोड़ दी है, तेल पूरा मतलब चोखा अलग हो गया तो मतलब कढ़ाई को उसने छोड़ दिया है। तो ऐसे ही बनाया जाता है चोखा। और नमक थोड़ा कम लग रहा था तो मैं नमक डाल दी थी। तो ये देखिए मेरा खिचड़ी बनकर रेडी है। तो ये थोड़ा पानी पानी लग रहा था तो मैं इसको थोड़ा सा और गैस पे तेज़ फ्लेम पे इसको गाढ़ा कर ली थी। तो मेरा खाना बन के रेडी है। तो आइए खाइए और इन्जॉय करिए। मैंने इसके साथ धनिया पत्ती की चटनी बनाई है और इधर अचार और मूली ले ली हूँ। तो आई होप आज का वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो लाइक कमेंट शेयर ज़रूर करिएगा और कमेंट करके बताइएगा आपको कैसी लगी मेरी खिचड़ी। यकीन मानिए बहुत ही यम्मी बनी थी, बहुत यम्मी। तो आप इसके साथ दही भी ले सकते हैं, दही मेरे पास नहीं था, दही के साथ बहुत ही अच्छी लगती है। तो हमारा खाना रेडी हो गया है, अब हम लोग खाएंगे, एंजॉय करेंगे। तो आप भी आइए और हमारे साथ खाइए। Thank you for watching my.